हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अविनाश कुमार। I hope आप सब लोग ठीक होंगे। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं bpsc 2024 में आने वाली सारी वैकेंसी जो कंफर्म है कि 2024 में आएंगे। सीडीपीओ के ऊपर बात करने जा रहे हैं, कितने नंबर में कब तक आएंगे, बीपीएससी 70 bpsc के वैकेंसी के ऊपर बात करेंगे। तो फिर इसके बाद और भी बहुत सारे पोस्ट हैं जो ऑफिशियल कंफर्मेशन हो चुके हैं बीपीएससी के ऑफिशियल कैलेंडर में, उन वैकेंसी के ऊपर बात करेंगे। और एडिशनल हम लोग बात करने जा रहे हैं जो अभी इंटरनेट के ऊपर चल रहा है और इसको लेकर अभी भी लोग कमेंट कर रहे हैं कि क्या बिहार एसएससी सीजीएल में आने वाले सारे पोस्ट बीपीएससी में शामिल कर लिए जाएंगे। इसके ऊपर भी हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। तो चैनल पर आप नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आगे बढ़ने से पहले नए वर्ष 2024 का आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो। मैं आप सभी से यही सजेस्ट करना चाहूँगा, बस थोड़ी सी ऑनेस्टी के साथ, थोड़ी सी हार्डवर्क के साथ आप अपने गोल को आसानी से अचीव कर सकते हैं। तो बस ऑनेस्ट रहे अपने गोल को लेकर। यदि अपने गोल को लेकर ऑनेस्ट रहते हैं, हाँ एक चीज़ और है कि ऑनेस्टी के साथ साथ आप अपने आंख और कान खुले रखें। इसका मतलब ये हुआ कि जो आपके एग्ज़ाम के सिलेबस है ना, इस सिलेबस को आप एक बार समझें। अब ये आपको खुद मेहनत कर कर समझ में आएगा। अब ये आप जो प्रीवियस ईयर का पेपर आप देखोगे वहाँ से ये चीज़ें आपको सीखने को मिलेगा। तो प्रीवियस ईयर के पेपर ज़्यादा हद तक कोशिश ये करो कि खुद से आप देखो। दूसरा, दूसरे टीचर्स और क्लासेस तो आपको सिर्फ आपका बेस तैयार कर देगा, पर जो असली मेहनत आपको करनी है ये आपको खुद से करनी है। तो मैं सजेस्ट यही करूंगा कि 2024 में उन गलतियों को ना दोहराएं जो गलती 2023 में आपने दोहराई। तो उन गलतियों से सीखें कि आप लगातार कौन सी गलती करते आ रहे हैं जिसकी वजह से आप ऑनेस्ट भी हैं खुद के साथ, हार्डवर्क भी कर रहे हैं, पर अभी तक अच्छी रिजल्ट निकल कर नहीं आ रही है। और रिजल्ट अच्छी चाहिए तो उसके लिए खुद के साथ ऑनेस्टी, साथ में ऑनेस्टी का मतलब आपको इस एग्जाम के पेपर और सिलेबस के साथ भी ऑनेस्ट रहने होंगे और हार्डवर्क करने होंगे। अब आते हैं बीपीएससी के ऑफिशियल कैलेंडर के ऊपर। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, वहां से जाकर भी आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं, या बीपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाकर ये जो 2024-25 कैलेंडर एग्जाम कैलेंडर देख रहे हैं इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और इस कैलेंडर के ऊपर जैसे क्लिक करते हैं तो क्या आपको एक नया पेज ओपन हो जाएगा जो रहा ये। यहाँ पर बीपीएससी के सारे जो 2024 में आने वाली वैकेंसीज है उनके ऊपर बात किए गए हैं, कब तक आएंगे, कब तक प्रिलिमिनरी एग्जाम होंगे, इसके ऊपर बात किए गए हैं। 2024 के बीपीएससी जो कंबाइंड बीपीएससी के सारे पोस्ट के आते हैं, ये यानी नंबर में बात करें तो ये सेवेंटीथ नंबर वाले वैकेंसीज हो जाएंगे। तो यहाँ पर सत्रहवीं bpsc 2024 का एडवर्टाइजमेंट जो आप उम्मीद कर सकते हैं जून के मंथ में, यदि डिले होता है तो अगस्त तक चला जाएगा। पर हाँ, एक चीज़ कंफर्म है कि आपका प्रिलिमिनरी एग्जाम 30 सितंबर को लिया जाएगा। वैकेंसीज कभी भी आए पर प्रिलिमिनरी एग्जाम आपका कंफर्म है कि 30 सितंबर तक यहाँ पर प्रिलिमिनरी एग्जाम कंडक्ट होंगे और इसका रिजल्ट 3 नवंबर के आएंगे। 3 से 7 जनवरी 2025 में इसके मेंस एग्जाम लिए जाएंगे और रिजल्ट आपको 31 जुलाई 2025 में मेंस का रिजल्ट, उसके बाद आगे का प्रोसेस जो भी है आगे बताएंगे। एक और वैकेंसी है जो कंफर्म है, अब हर वर्ष टीचर का वैकेंसी, टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम लिए जाएंगे जो 2024 में 24 अगस्त के एडवर्टाइजमेंट प्रिलिमिनरी एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। 24 अगस्त का प्रिलिमिनरी एग्जाम होंगे। अब इसका रिजल्ट 24 सितंबर को हर साल आ जाएंगे तो 2024 में, और इसके बाद आगे का जो रहेगा वो आप सभी लोग जानते हैं। फिर इसके बाद हम बात करें जो कम कंफर्म है कि वैकेंसीज आपको 2024 में मिलेंगे। ये रहा आपका ये वैकेंसी 22वां नंबर और ये रहा 23वां नंबर। 22वां नंबर है असिस्टेंट डिविजनल फायर ऑफिसर का पोस्ट है जो आयोग के पास रिक्तियां अभी हाल फिलहाल में पहुंचे हैं और जो उम्मीद आप कर सकते हैं कि फरवरी के महीने में, यदि फेब तक आ जाते हैं, जैन और फेब के महीने में रिक्रूटमेंट आ जाते हैं तो ये रिक्रूटमेंट कंफर्म है कि शुरुआती समय में ही वैकेंसी मिल जाएंगे। यदि फेब में नहीं आते, फरवरी में नहीं आते तो ये वैकेंसी सेकेंड हाफ के लिए चले जाएंगे। तो ऐसा होना, होने के लिए उम्मीद बहुत कम है कि ऐसा हो, पर जहां तक आप उम्मीद कर सकते हैं कि फैब 2024 के शुरुआत में ही बीपीएससी दो रिक्रूटमेंट लाने जा रही है। एक पहला रिक्रूटमेंट है असिस्टेंट डिवीजन फायर ऑफिसर का, एक सेकंड रिक्रूटमेंट है sub divisional agriculture officer equivalent post है, फिर उसके बाद असिस्टेंट डायरेक्टर एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का पोस्ट है, फिर इसके बाद असिस्टेंट डायरेक्टर प्लांट प्रोडक्शन का पोस्ट है और ब्लॉक एग्रीकल्चर ऑफिसर का पोस्ट है। तो यानी टोटल कंबाइंड पोस्ट देखें तो 981 एक बहुत बड़ी वैकेंसीज है, तो छोटी मोटी वैकेंसी नहीं, बहुत बड़ी वैकेंसीज है। और इतने नंबर में बीपीएससी के भी वैकेंसी नहीं होते जितने नंबर में ये सारे पोस्ट के वैकेंट पोस्ट यहाँ पर आयोग के पास रिक्तियां पहुंचे, 981 पोस्ट के रिक्तियां पहुंचे। तो यहाँ पर एक अच्छा गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपको इस वर्ष मिलने वाले। हाँ, कुछ पोस्ट ऐसे होंगे जो स्पेसिफिक उसके लिए अलग टेक्निकल आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए, और कुछ तो आपको जैसे ब्लॉक एग्रीकल्चर ऑफिसर के लिए तो ये जनरल सभी लोग का स्नातक जिन्होंने कर रखा वे कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे। तो यहाँ पर आयोग को अभी एडवर्टाइजमेंट जारी नहीं किए जाएंगे, अभी नहीं किए गए, अब भी इंतजार है। अब, अब शायद आप उम्मीद कर सकते हैं फरवरी के महीने में। अब यदि फरवरी तक नहीं आते तो 2024 सेकेंड हाफ में ये वैकेंसीज आपको कंफर्म मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं सीडीपीओ को लेकर। सीडीपीओ पिछले साल हम लोगों ने बात किया था, करीब करीब 100 रिक्तियां हैं जो आयोग के पास, आयोग के पास नहीं, सामान्य प्रशासन विभाग के पास अभी भी है। अब ये रिक्तियां अब भी यहाँ पर कहीं भी इसको लेकर, सीडीपीओ को लेकर कोई भी मेंशन नहीं किया गया। और जहां तक आप उम्मीद कर सकते हैं शायद 2024 के आगे आने वाले महीनों में जो कैलेंडर है वहां पर BPSC CDPO को शामिल किया जाए। पर जब तक आयोग के पास ये वैकेंट पोस्ट के रिक्तियाँ कितनी वैकेंसी भेजनी है आयोग के पास या आयोग के पास नहीं पहुंचते तब तक यहाँ कैलेंडर में जगह मिलेगी नहीं। आप उम्मीद कर सकते हैं कि 2024 सेकेंड हाफ में बीपीएससी के साथ ही ये वैकेंसीज हमें आगे चलकर मिले, पर अभी के लिए कंफर्मेशन हमें ये 2024 के सेकेंड हाफ में ही मिलेगा, जून जुलाई के महीने में, जब तेज़ी से वैकेंसीज आयोग के पास भेजना स्टार्ट हो जाएंगे। बीपीएससी सेवेंटी का आपको एडवर्टाइजमेंट आना स्टार्ट हो जाएगा, तो जब कुछ ही दिन बचेंगे तो उसी समय एग्जैक्ट हमें पता चल पाएगा। तो ये वैकेंसीज यहाँ पर है। अब यहाँ पर एक कमेंट अभी भी आ रहा है, इसके ऊपर पहले सेपरेट हम लोग ने बात कर रखा है। जैसे ये इस लेटर को दिखाकर इंटरनेट के ऊपर गुमराह ये किया जा रहा है कि बीपीएससी में जो बीपीएससी के बिहार एसएससी सीजीएल वैकेंसी लाती है, ये सीजीएल वैकेंसी बीपीएससी में शामिल की जा रही है। अब ये चीज़ मैंने पिछले बार भी कहा कि ये मांग आज से नहीं है, जब से है, जब बिहार एसएससी के बहुत सारे सीजीएल पोस्ट आई बीपीएससी के पास दे दिए गए उन भर्ती प्रक्रिया को पूरे करने के लिए, उसी समय से इस तरह के मांग बिहार सचिवालय सेवा संघ ये मांग लगातार करती आ रही है। यहाँ पर ये जो लेटर है सिर्फ मांगे गए हैं सरकार के द्वारा, सरकार के पास ये अपनी मांग रखी गई है। अब सरकार के ऊपर है कि इस मांग को मानती है या नहीं मानती है। अब ये लंबे समय से सरकार इस बात को मानते नहीं आ रही है, तो इस वर्ष भी ऐसा उम्मीद कम है कि 2024 में भी सीजीएल के सारे पोस्ट बीपीएससी के पास से चले जाए। उम्मीद भी है या नहीं, तो उम्मीद मेरे हिसाब से ना के बराबर है। जो भी सीजीएल के वैकेंसीज अब भी सीजीएल के द्वारा आते हैं, ये सारे के सारे वैकेंसीज सीजीएल के द्वारा ही आने वाले समय में आएंगे। जो सचिवालय सहायक का पोस्ट है ये भी बिहार एसएससी सीजीएल के द्वारा ही आएंगे, पर कब तक ये रिक्रूटमेंट आएगा ये देखना होगा। पर जहां तक आप उम्मीद कर सकते हैं 2024 के सेकेंड हाफ में ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि आपको ये वैकेंसीज मिल जाए। इस वर्ष शुरुआती दौर में हम बात करें, जनवरी के महीने में, फरवरी के महीने में, फिर मार्च के महीने से तो आचार संहिता लागू हो जाएंगे, उसके बाद कोई एडवर्टाइजमेंट आएंगे नहीं। तो जो भी है फरवरी तक है समय, पर फरवरी तक उम्मीद कम दिख रहे हैं कि 2024 के फरवरी तक हो, ऐसा हो सकता है कि आपको वैकेंसी मिल जाए, पर अभी के लिए कंफर्मेशन नहीं है। क्या होता है आगे चलकर आगे ही देखना होगा। पर ये जो आपके डाउट है बिहार से सीजीएल को लेकर, तो मैं ये डाउट अभी भी आप आपके दिमाग में कोई डाउट ये डाल रहा है अभी के अभी आप निकाल दो। अब इस चीज़ को आप एक बार फिर से लेटर को आप पढ़ो। अब इस लेटर में क्या कहा जा रहा है, ये लेटर सिर्फ बिहार सचिवालय सेवा संघ, यहाँ पर जैसे आप अपनी बात सरकार के पास पहुंचाने के लिए बहुत सारे जैसे छात्र नेता होते हैं, आपके छात्र नेता सरकार के पास आपकी बात पहुंचाते हैं, आपकी बात रखते हैं, ठीक वैसे ही यहाँ पर बिहार सचिवालय सेवा संघ में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं और उन सभी का जो मांग होगी, उन सभी का जो कॉमन एक चीज़ होगा जो मांगते होंगे कि हाँ ये चीज़ें मुझे चाहिए। तो ये कॉमन मांग जो होगा बिहार सचिवालय सेवक संघ ये सरकार तक अपनी बात पहुंचाती है। अब सरकार के ऊपर है कि ये बात माने या ना माने, पर अभी हाल फिलहाल में ऐसा उम्मीद नहीं है कि आपको बीपीएससी में ये सारे पोस्ट शामिल किए जाएंगे। आगे चलकर क्या होगा भगवान जाने, पर आने वाले एक दो साल तो आप उम्मीद ना के बराबर करो। तो जो भी वैकेंसी सीजीएल के द्वारा आते हैं, बिहार एसएससी के द्वारा आते हैं, वो सारे के सारे बिहार एसएससी के द्वारा ही है। तो बेफिक्र होकर आप सीजीएल की प्रिपरेशन सीरियस होकर कर सकते हैं। 2024 सेकेंड हाफ में तो कंफर्म माने, पर इस क्या होता है जनवरी फरवरी आगे चलकर ही हमें पता चलेगा। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।